से कम ये तो देख लो, आतंकवाद के पनाहगारों तुम्हारे सामने बैठा कौन है, हैं? इंडिया के सबसे टफेस्ट एग्जाम का टॉपर बैठा है। विदेश मंत्री तो बाद में, इससे पहले भैया ये आईएफएस रह चुका है, दुनिया भर की सारी नॉलेज अपने दिमाग में रख के घूम रहा है। और उसके बाद तुम्हारी हर पहलू पर तुम्हारी, तुम हो क्या, ये अमेरिका को नहीं बख्शता भाई। तेल के मुद्दे पे इसने किसको उसको निपटा दिया यार, तुम हो क्या, मतलब समझ में नहीं आ रहा है भाई ये, मतलब हल्के में इनको ना कसम से बता रहे हैं, इनको पढ़ाई मैंडेटरी कर देनी चाहिए इनके नेताओं के लिए। जयशंकर साहब के सामने, जयशंकर साहब भारत के विदेश मंत्री, उनके सामने ये मैडम जाती हैं, वहां जाकर के भारत के खिलाफ बोलने का प्रयास करती हैं। जयशंकर साहब इनको इतना लाइटली उड़ा देते हैं, कहते हैं ना शब्दों में वजन होना चाहिए, चिल्लाने से कोई अर्थ नहीं है। ये सही मायने में अगर कोई व्यक्ति प्रूव करता है ना तो वो ये।